बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel. MTH001 का लेक्चर नंबर टेन है। सेट्स को हमने कंटिन्यू किया हुआ था। आज हम एक्सरसाइज करेंगे जिसमें हम कुछ पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज़ को। जैसे देखिए कहते हैं suppose R and S are binary relations on a set. First वाला जो पॉइंट है ए, उसको देखें, कहते हैं अगर आपके पास आर और एक्स रिफ्लेक्सिव हैं तो क्या हम आर और एस का इंटरसेक्शन लें तो वो रिफ्लेक्सिव होगा? तो पहले का आंसर आप देखें, रिफ्लेक्सिव ऐसे सेट होते हैं जिनमें जो है ना अपना ही अक्स पाया जाता है। कहते हैं कि एक ऐसा सेट जो पेयर अपने साथ ही बनाता है, अपना ही अपने साथ पेयर बनाता है, वो रिफ्लेक्सिव होता है। जैसे सर्कल किया हुआ रेड देखिए आप, ए अगर एलिमेंट है ए का तो उसमें जो है ए जो है वो देखें ए अपने साथ ही पेयर बना रहा है। वन है तो वन के साथ ही पेयर बनाएगा, टू है तो टू के साथ पेयर बनाएगा, थ्री है तो थ्री, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्सिव हमारे पास जो है ना वो फंक्शंस होते हैं, relations होते हैं। तो देखिए जब ऐसे हम जो है ना वो रिलेशन ले रहे हैं जो सिर्फ अपने साथ ही पेयर बनाते हैं, कुछ आर में भी आप ऐसे रिलेशन ले लें और कुछ एस में भी ऐसे रिलेशन ले लें, उनमें जो सेम सेट होंगे ना वो दोनों में इंटरसेक्शन होगा, ठीक है। इसी तरह से देखिए कहते हैं आर इंटरसेक्शन अगर हम एस लेते हैं तो वो सिमेट्रिक होगा कि नहीं। तो सिमेट्रिक कहते हैं आपके पास बैलेंस्ड इक्वेशन का होना। जब आपके पास स्टेट बैलेंस होती है ना तो वो सिमेट्रिक होती है, ठीक है। फिर उनको आगे पीछे करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप एलिमेंट्स को आगे पीछे भी कर देते हैं तो। जैसे आपको यहाँ पे फर्स्ट वाली रेड लाइन नज़र आ रही होगी, उसमें क्या है, ए और बी दो पेयर हैं आपके पास बना हुआ, रिलेशन बना हुआ है आर का। ए बी हो उसको हम आर का नाम दे देते हैं और बी ए को हम एस का नाम अगर दे लें तो ए बी और बी ए इनकी पोजीशन चेंज करने से क्या फ़र्क आएगा? नहीं। तो ये आपके पास सिर्फ पोजीशन चेंज हुई है, बाकी स्टेट जो है वो बैलेंस्ड है। इसको हम कहते हैं सिमेट्री, ठीक है। ए बी है पोजीशन, आपके पास रिलेशन सेट है ए आर इंटरसेक्शन एस, तो ए बी अगर आप बी ए बी कर दें तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, एलिमेंट्स वही रहेंगे। फिर transitive की बात आ जाती है। transitive में क्या कहते हैं कि आपके पास अगर पेयर बन रहा है रिलेशन का ए और बी का और इंटरसेक्शन है वो ए बी जो है ना आर और एस का, और आर और एस ही इंटरसेक्शन हो आपके पास बी और सी, तो कहते हैं कि आपके पास ए और सी का, थर्ड वाली रेड लाइन देखें, ए और सी का बी आपके पास इंटरसेक्शन लें, वो भी आपके पास इंटरसेक्शन आना चाहिए, फिर ही आपके पास जो है ना वो प्रॉपर्टी transitive की सेटिस्फाई होती है। ए बी के साथ पेयर बना रहा है तो बी सी के साथ भी पेयर बना रहा है, तो फिर कहते हैं ए को सी के साथ भी पेयर बनाना चाहिए, फिर ही transitive की प्रॉपर्टी सक्सेसफुल होती है। फिर एग्जाम्पल इन्होंने दिया, उससे समझाया कि आपके पास अगर ए वन टू थ्री फोर है तो आर और एस जो है ना वो transitive बाइनरी प्रॉपर्टी कब होंगे, जब आर के जो इन्होंने आपको पेयर दिए हुए relation one two one three two two three three four two and four three, और एस जो है उन्होंने दिया हुआ है टू वन टू फोर और थ्री थ्री। कहते हैं कि आप इनका लें हाँ यूनियन और बताएं कि ये transitive प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है कि नहीं, यानी आपने इनसे अपनी मर्ज़ी के relations ले लें। यूनियन जब आप लेंगे तो सारे के सारे सेट्स आ जाएंगे। फिर उसमें आपने देखना है कि आपके पास वन टू है तो फिर आपके पास वन थ्री का रिलेशन भी बन रहा है, इस लिहाज से फिर आपका टू थ्री का रिलेशन भी बनना चाहिए, ठीक है। यानी कि ए बी के साथ बना रहा है रिलेशन, बी वाला सेट सी के साथ बना रहा है, तो फिर ए वाले सेट को भी सी के साथ रिलेशन बनाना होगा। अगर नहीं बनता तो transitive की जो प्रॉपर्टी है वो सेटिस्फाई नहीं होती उसकी कंडीशन, ठीक है। तो कहते हैं कि ये जो आपके पास वन टू और टू वन आ रहा है ना वो यूनियन है, आर यूनियन एस है, लेकिन इन पूरे में आपने देखा होगा कि वन ने वन के साथ रिलेशन एक दफ़ा भी नहीं बनाया, और transitive होने के लिए रिफ्लेक्सिव होना भी ज़रूरी है। तो टू टू था, थ्री थ्री भी था सेट में, आर और एस में दोनों में, लेकिन वन वन का रिलेशन नहीं था, इसलिए ये transitive नहीं है। फिर irreflexive relations आ जाते हैं। तो देख लें irreflexive relation ऐसे रिलेशन होते हैं जो रिफ्लेक्सिव नहीं होते। रिफ्लेक्सिव में क्या होता है कि हर एलिमेंट अपने साथ ही पेयर बनाता है, ए ए के साथ बना रहा है, बी बी के साथ, लेकिन अगर ए ए के साथ पेयर नहीं बनाता तो वो इरिफ्लेक्सिव है, ठीक है। बस ये बात आपने याद रखनी है। फिर एग्जांपल आ जाती है, देखिए ए आपके पास क्या है, one two three four, first वाला रिलेशन दिया हुआ है जिसमें वन थ्री भी है, वन फोर भी है, टू थ्री है, टू फोर है, थ्री वन एंड थ्री फोर है। इस सारे में आपने देखा होगा कि इस कहीं पे भी अपने साथ ही एलिमेंट ने पेयर नहीं बनाया, वन वन के साथ नहीं बनाया, टू टू थ्री थ्री, ऐसा कोई पेयर आपको नज़र नहीं आ रहा। तो हम कह सकते हैं कि पहला वाला जो रिलेशन है वो आपके पास इरिफ्लेक्सिव है, ठीक है। सेकंड वाले में देखिए वन वन आ रहा है, टू टू आ रहा है, थ्री थ्री फोर फोर, तो ऐसा रिलेशन जो है ना वो आपके पास रिफ्लेक्सिव है, इसका मतलब है ये इरिफ्लेक्सिव नहीं है, तो इसको हम कहेंगे नॉट इरिफ्लेक्सिव। थर्ड वाला जो है उसमें देखें आपके पास थ्री थ्री आ रहा है, यानी कि वो अपने साथ ही पेयर बना रहा है एलिमेंट, इट मीन्स कि आपके पास ये इरिफ्लेक्सिव नहीं है, ठीक है।
फिर डायरेक्टेड ग्राफ आ जाता है। डायरेक्टेड ग्राफ इरिफ्लेक्सिव का क्या बताएगा भाई, अपने साथ पेयर नहीं बनाना। वन थ्री के साथ बनाएगा तो वन से लाइन मूव करेगी थ्री की तरफ, टू वन के साथ बनाएगा तो टू से लाइन मूव करेगी वन की तरफ, टू थ्री के साथ पेयर बना रहा है तो देखिए टू जो है टू की लाइन मूव कर रही है थ्री की तरफ, इस तरह से थ्री की लाइन मूव कर रही है टू की तरफ। इस सारे में आपने देखा होगा कि कहीं भी सेट ने अपने साथ ही जो है ना एलिमेंट ने जो है ना वो नहीं बनाया ग्राफ, ठीक है। तो ये था आपके पास इरिफ्लेक्सिव का डायरेक्टेड ग्राफ जिसमें एलिमेंट अपने साथ ही पेयर नहीं बनाता। फिर इसकी मैट्रिक्स फॉर्म आ जाती है। मैट्रिक्स फॉर्म आपको मैंने पहले भी करवाई है। वन थ्री आपने देखना वन किस पोजीशन पे, थ्री किस पोजीशन पे है, उसी पोजीशन के नीचे आपने वन लिख देना है। जहाँ जहाँ ये आपको जो गिवन किए हुए हैं ना सारे के सारे relations, आपने इन relations के पेयर्स को देखना है और उसी जगह पे आपने पहले वाली आपने रो को सिलेक्ट करना है, दूसरे वाले आपने कॉलम को सिलेक्ट करना है और उसके नीचे आपने वन लगा देना है। बाकी जो एलिमेंट्स बच जाएंगे जो नहीं है इसमें शामिल, उसकी जगह आप ज़ीरो लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाता है antisymmetric relation. Symmetric relation ऐसा रिलेशन है मैंने आपको बताया जिसमें बैलेंस्ड होती हैं क्वेश्चंस, क्वेश्चंस हों, relations हों, आपके पास बैलेंस्ड हो। ए बी है ना तो बी ए होना चाहिए बैलेंस करने के लिए रिलेशन को। लेकिन अगर ऐसा हो कि ए इक्वल आ जाए बी के, तो ये आपके पास antisymmetric relation है, ठीक है। तो देख लें, कहते हैं कि आप पहले जो आ, करते रहे हैं फर्स्ट वाले को देख लें, R is not antisymmetric if there elements A and B in such that A और बी रिलेशन है और बी ए बी रिलेशन है, लेकिन ए बी इक्वल के बी के इक्वल ना हो। सिमेट्रिक होने के लिए ए बी और बी ए की पोजीशन से फ़र्क नहीं पड़ता। हम कहते हैं कि इनकी पोजीशन चेंज है, बाकी ये सेम है, सिमेट्रिक है, लेकिन antisymmetric में ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ए इक्वल बी के नहीं होगा इस लिहाज से, ठीक है। उसके बाद एग्जांपल्स दी हुई हैं, आपने इन एग्जांपल्स को रीड कर लेना है सिंपली और आपको पता चल जाएगा कि रिलेशन जो है वो सिमेट्रिक है या antisymmetric है। फिर इसी का डायरेक्टेड ग्राफ आ रहा है। पेपर में डायरेक्टेड ग्राफ जब आ जाए तो कुछ भी नहीं करना, आपने सिंपली जो आपको एलिमेंट्स रिलेशन में गिवन किए हुए हैं उनको राइट करना है और उसके बाद आपने देखना है कि फर्स्ट वाला जो एलिमेंट है वो सेकंड वाले एलिमेंट की तरफ मूव कर रहा होगा। वन है तो वो वन की तरफ मूव करेगा, यानी कि अपने साथ ही पेयर। वन टू की तरफ मूव कर रहा है तो आपने लाइन वन से एरो को टू की तरफ मूव करवा देना, फिर टू को थ्री की तरफ एंड इस तरह से थ्री को वन की तरफ। फिर इसी तरह से आपके पास मैट्रिक्स फॉर्म आ जाती है। ये मैं पहले आपको बता चुकी हूँ। अभी ऊपर आपको कॉलम गिवन किया है, आपने इसको देखना है, ये सिमेट्रिक है, antisymmetric है।
antisymmetric है, सिमेट्रिक होता तो वन टू है ना तो टू वन भी होना चाहिए था, नहीं है। वन टू है तो टू थ्री है तो थ्री टू को भी होना चाहिए था, इसमें नहीं है, तो इसलिए आपके पास ये रिलेशन सिमेट्रिक नहीं है, ये antisymmetric है, ठीक है। उसके बाद partial order आ जाते हैं। partial order क्या कहते हैं? ये आपको कहते हैं कि अगर आपके पास है let R be a binary relation define on a set A, R is a partial. Partial कब होगा आपके पास रिलेशन? अगर वो एट द टाइम रिफ्लेक्सिव भी है, antisymmetric भी है और transitive भी है। ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो आपके पास जो सेट होगा वो आपके पास पार्शली ऑर्डर्ड होगा या उसको पोजेट भी कहते हैं, ठीक है। फिर आपने इसकी प्रॉपर्टीज़ नीचे से कुछ पढ़ लेनी है, ठीक है। antisymmetric के लिए बताइए, transitive के लिए और रिफ्लेक्सिव के लिए, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट आपने इनको स्टडी कर लेना है एमसीक्यूज़ के तौर पर, ठीक है। ये सारा आपने रीड कर लेना है। मैं सिर्फ आपको मेन पॉइंट्स बताऊंगी जो इस लेक्चर में इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट आ जाता है डिवाइड का जो है ना वो क्या कॉन्सेप्ट है। कहते हैं कि आपके पास ये जो स्ट्रेट लाइन है वो डिवाइड का जो है ना वो सिंबल है। रिलेशन अगर आपके पास है सेट पॉजिटिव हो इंटीजर्स, ठीक है। अगर आपके पास ए और बी ये दोनों जो एलिमेंट्स हैं वो ए के एलिमेंट्स हैं, ए सेट के। ए जो है वो भी कोई पॉजिटिव सेट होना, नंबर होना चाहिए और बी है वो भी कोई पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। इन दोनों को अगर आप डिवाइड करते हैं, ठीक है, और उसके साथ आपके पास कोई इंटीजर आता है के, के बेसिकली आपके पास कोई भी कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। कहते हैं कि बताएं अगर डिवाइड हम करते हैं और वो रिफ्लेक्सिव है तो कैसे पता चलेगा रिफ्लेक्सिव है? अगर आप रिफ्लेक्सिव है ना तो आपको डिवाइड में ऊपर और नीचे सेम एलिमेंट्स लेने पड़ेंगे। तो ए को ए पे ही डिवाइड करेंगे तो आपके पास वन आएगा, टू को टू पे डिवाइड करें वन आएगा, थ्री को थ्री पे डिवाइड करें वन, इनके सेम एलिमेंट को ऊपर नीचे डिवाइड करेंगे तो वन आएगा। तो ये आपके पास होगी रिफ्लेक्सिव होगी डेफिनेशन, डेफिनेशन ऑफ डिवाइजिबिलिटी, ठीक है। ये रिफ्लेक्सिव की जो है ना वो कंडीशन थी। antisymmetric में क्या होगा कि आपके पास ए और बी आप एलिमेंट ले रहे हैं, बी और ए को आप डिवाइड करें या ए को बी पे डिवाइड करें, आपके पास ए इक्वल आता है ना अगर बी के, तो वो आपके पास antisymmetric है। इसकी एग्जांपल इन्होंने ये दिया है कि बी देखें इक्वल है के वन डॉट ए के और ए किसके इक्वल है के टू डॉट बी के। आपने क्या करना है, इन दोनों को रखना है इक्वल, और जहाँ पे B one equals to B equals to K one dot A है ना, उस ए की जगह आपको जो इन्होंने मेंशन किया है ना ए की वैल्यू, वो सिंपली पुट कर देनी है। फिर के वन के टू से मल्टीप्लाई होगा, जब मल्टीप्लाई होगा तो आपके पास जो बी है, बी को हम सबके नीचे डिवाइड कर देंगे। जब सबके नीचे डिवाइड करेंगे तो बी ख़त्म हो जाएगा, तो वन इक्वल आ जाएगा K one dot K two के, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास बी वन जो है, कहते हैं ए और बी एलिमेंट्स हैं और ये पॉजिटिव इंटीजर्स हैं इक्वेशन के। बी इक्वल आ रहा है के वन डॉट ए के और ए इक्वल आ रहा है के टू डॉट बी के। फिर यही वाली कंडीशन सेटिस्फाई करने के लिए अगेन आप इन दोनों वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करें, के वन के टू आपके पास वन के इक्वल आया था। फिर हम कहेंगे कि के वन भी इक्वल वन के और के टू भी इक्वल है वन के। यहाँ से कंडीशन सेटिस्फाई होती है कि ए इक्वल है बी के, और जो आपके पास कंडीशन है सिमेट्रिक की, कंडीशन है सिमेट्रिक की, उसके लिहाज से ए इक्वल आना चाहिए था बी के। तो यहाँ पे ए बी के इक्वल आ रहा है, तो इसीलिए ये कंडीशन आपके पास एंटी सिमेट्रिक की है। इसी तरह से transitive को देख लेते हैं। transitive में है कि अगर ए जो है वो बी पे डिवाइड होता है, बी सी पे डिवाइड हो रहा है, तो ए बी सी पे डिवाइड होना चाहिए। ठीक है, जो रूल मैंने ऊपर आपको समझाया इसी के साथ आपने इसको देख लेना है। बी को इक्वल रख लें के वन डॉट ए के और सी को इक्वल रख लिया के टू डॉट बी के। फिर आपने जहाँ जहाँ पे भी बी था वहाँ पे बी की वैल्यू को पुट करें, एसोसिएटिव लॉ लगाएं, साथ साथ बता रहे हैं कौन कौन से लॉ आप लगा रहे हैं। के टू और के वन को आपने मल्टीप्लाई किया, आप लेट कर लें ये दोनों के थ्री के इक्वल आ गए, ठीक है, डॉट ए। इसी तरह से आपने थर्ड कंडीशन से सेटिस्फाई की कि ए डिवाइड हो रहा हो बी पे या बी डिवाइड हो रहा हो सी पे, तो फिर ए भी डिवाइड हो रहा होगा सी पे। transitive बेसिकली करता ही ये है, ये किस्म की ट्रायंगल बनती है कि ए बी के साथ डिवाइड है, बी सी से हो रहा है, तो फिर ए बी सी से जो है ना वो डिवाइड होगा। फिर कुछ आपको इन्होंने जो है ना वो सोल्यूशन बताए हैं, राइट कर लें कि ए और बी आपके पास जो एलिमेंट है वो जी के हैं, तो ए रिलेशन बना रहा है बी के साथ या बी रिलेशन बना रहा है ए के साथ, पॉजिटिव इंटीजर्स के साथ। आपने इसको जो है ना वो डिफाइन करना है, ठीक है। तो ए को इक्वल किसके दिया हुआ है, ए की पावर आर के, बी को इक्वल दिया हुआ है ए की पावर आर के, इसी तरह से ए को इक्वल दिया हुआ है बी की पावर एस। ये जो आर और एस नज़र आ रहे हैं आपको, ये बेसिकली इंटीजर्स हैं पॉजिटिव, ठीक है। तो आप क्या करें, ए को इक्वल रख लिया बी स्क्वायर के, अब बी स्क्वायर की value B sorry B S के, अब बी की पावर एस की जो वैल्यू है ना वो आप पुट कर दें, तो बी की पावर एस किसके इक्वल है, ए के, उसको आपने पुट किया ए। अब आपके पास ए इक्वल आ जाएगा आर एस के, आर एस दोनों पॉजिटिव इंटीजर हैं, उसको आप वन के इक्वल लेट कर लें क्योंकि वन भी पॉजिटिव है, वन आर भी वन और एस भी वन, जब दोनों को वन रखा तो आपके पास ए किसके इक्वल आ गया, सिंपल बी के, तो ए इक्वल आ रहा है बी के। इस तरह से ही आप जो है ना वो बी को इक्वल रखें ए की आर के और सी को इक्वल रखें बी की एस के। फिर आप सी को इक्वल रखा बी के और जो बी है उसकी जगह उसकी वैल्यू पुट की वो थी आर और एस। अब आर एस जो है उसको आप लेट कर लें कि वो टी के इक्वल है, टी भी कोई ना कोई पॉजिटिव इंटीजर होगा, तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि सी इक्वल आ रहा है ए के। तो यहाँ पे आप बताएं कि ये पोजीशन जो है ये partial order को सेटिस्फाई कर रही हैं, यानी कि पार्शियल में हमने क्या किया था, पार्शियल में हमने तीन कंडीशंस देखी थी जो मैंने आपको स्टार्ट में बताई थी कि पार्शियल होने के लिए क्या ज़रूरी है। देखिए मैंने कहा था रिफ्लेक्सिव भी हो, antisymmetric भी हो और transitive भी, तो partial order की ये रिलेशन की आपको होप से समझ आ गई होगी। उसके आज का लेक्चर आपका यहीं तक है, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।